Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो जो कि होने वाली है दो तरीके के सिमिलर दिखने वाले मेटल्स की। हाँ, हम बात कर रहे हैं ब्रास और Bronze की। तो ये वाला आप थाली सेट देख रहे हैं, ये वाला जो थाली सेट आप देख रहे हैं ये है ब्रास का, और ये वाला जो थाली सेट आप देख रहे हैं ये है Bronze का। दोनों ही मेटल देखने में सिमिलर लगते हैं। अगर इनके लुक की बात कर लेते हैं तो ये दोनों ही मेटल आपके एक रिच Golden फिनिश में होते हैं, बट काफी डिफरेंसेस होते हैं जो आज हम इस वीडियो में बहुत ही डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको बहुत ही अच्छी और इंफॉर्मेटिव और बिल्कुल क्लियर और क्रिस्प डिफरेंसेस दिख जाएंगे। तो बात कर लेते हैं पहले ब्रास की। ब्रास को हिंदी में हम पीतल कहते हैं और Bronze को हिंदी में हम Kansa कहते हैं। ये दोनों ही अलग-अलग तरीके के एलॉय होते हैं जिसको हम मिश्र धातु भी कहते हैं। अगर हम ब्रास की बात कर लें तो ये हमें कॉपर और जिंक का मिश्रण होता है, और अगर हम Bronze की, कांसे की बात करते हैं तो ये कॉपर और टिन का मिश्रण होता है। इंपॉर्टेंट ये चीज़ होती है कि ये दोनों ही यूटेंसिल्स हमारे ट्रेडिशनली और कल्चरली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। उसका रीज़न ये हो जाता है कि जितने यूटेंसिल्स आज के समय में हम यूज़ कर रहे हैं उसका कोई बेनिफिट नहीं है, बट ये है कि हाँ, अगर हम स्टील अपने घरों में यूज़ कर रहे हैं तो उसका कोई नुकसान भी नहीं है। बट अगर हम अपने हेल्थ के बेनिफिट्स चाहते हैं और साथ ही साथ जैसे कि एक नॉर्मल प्रॉब्लम्स मैं आपको बता देता हूँ, हेयर ग्रोथ से लेके डाइजेस्टिव सिस्टम से लेके एसिडिटी से लेके ऐसी बहुत जनरल प्रॉब्लम्स होती हैं जो हम बहुत ही चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। सिर्फ रीज़न क्या होता है, अच्छे बर्तनों में खाने को सर्व करना, सारी डिशेस को सर्व करना। तो ये दोनों यूटेंसिल्स जो हैं इन दोनों की इंपॉर्टेंस बताऊंगा, साथ ही साथ इसको कैसे यूज करना है ये भी बताते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ब्रास की। देखिए, ब्रास में क्या होता है, कॉपर और जिंक के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स आपको डायरेक्टली मिलते हैं, बट एक चीज का ब्रास में ध्यान रखना होता है, वो होता है कि इसमें हम हर तरीके का फूड तो सर्व कर सकते हैं, बट अगर कोई ऐसा फूड मटेरियल है जो कि एसिडिक नेचर का है या सॉर फूड है जैसे कि दही, तो वो सब चीज़ें हम इसमें सर्व नहीं कर सकते हैं। और उसी जगह अगर हम कांसे की बात करते हैं तो कांसे में हम पूरी तरीके से कर्ड भी सर्व कर सकते हैं। दोनों ही मेटल के बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं, मगर एक चीज़ का और ध्यान रखना होगा ये कि हम हमेशा अपना जो भी फूड इसमें सर्व करें वो तुरंत तुरंत कंज्यूम कर लें। इन सारे बर्तनों में बहुत देर तक फूड को रखना नहीं चाहिए। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ये दोनों चीज़ें बहुत ही रिच मेटल्स होती हैं। और परचेज कहाँ से करें, देखिए इंपॉर्टेंस इसमें इस चीज़ की होती है कि ये जितने भी मेटल्स होते हैं इसमें बहुत जल्दी आ, कोई ना कोई चीज़ आपकी जैसे लेड या आर्सेनिक जैसी चीज़ें भी मिक्स हो सकती हैं। तो इन चीज़ों को परचेज करने के लिए आपको अच्छे स्टोर ही देखने पड़ेंगे जो आपके नियर बाय स्टोर्स होते हैं, ट्रस्टेबल स्टोर्स होते हैं। क्योंकि एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि ये जितने भी यूटेंसिल्स होते हैं इसमें इन दोनों का मिश्रण भी पाया जाता है। बट हाँ, ये है कि अगर आप बिल्कुल फाइन क्वालिटी का लेते हैं, जैसे कि अगर ब्रास की हम बात कर लेते हैं और Bronze की बात कर लेते हैं, अगर इसका बिल्कुल ही फाइन क्वालिटी लेते हैं तो आपको इसका मिक्स, इसमें कोई भी उल्टे सीधे मेटल का मिश्रण नहीं मिलेगा। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ कि इन दोनों को हम डिफ्रेंशिएट कैसे करें। देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहले हम बात कर लेते हैं ब्रास की। जो ब्रास होता है वो रिलेटिवली चीपर होता है एज कंपेयर टू Kansa. Kansa एक ऐसा एलॉय है जो कि बहुत ज़्यादा रिच कहा जाता है और साथ ही साथ इसकी प्राइस और इसकी प्राइस में थोड़ा सा आपको डिफरेंस मिलेगा। Kansa काफ़ी महंगा होता है, अगर प्योर Kansa है तब तो क्या कहना है। अगर आपको मिल गया है प्योर Kansa, अभी से बताऊंगा भी किस तरीके से आप इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, बट अगर प्योर Kansa है वो थोड़ा सा रिलेटिवली आपको कॉस्टलियर मिलेगा एज कंपेयर टू ब्रास। अब इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, देखिए अगर आपकी यूटिलिटी डेली के पर्पज से है तो मेरा ये प्रेफरेंस रहेगा कि आप कांसे को प्रेफर करें, क्योंकि Kansa एक ऐसा मेटल है कि अगर आप इसको डेली अपनी लाइफ में उतार लेंगे तो आपकी आधी हेल्थ प्रॉब्लम्स तो वहीं ख़त्म हो जानी है। उसका रीज़न ये हो जाता है क्योंकि पहली चीज़ तो आप एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि पहली चीज़ तो इसमें आप जो फूड सर्व करेंगे वो फ्रेश करेंगे और साथ ही साथ तुरंत तुरंत उसको कंज्यूम कर लेंगे। गरम गरम खाना किसको नहीं अच्छा लगता, तो वो चीज़ इसमें इंपॉर्टेंस रहती है। साथ ही साथ अगर ब्रास की बात कर लेते हैं तो सिर्फ सॉर फूड हम नहीं सर्व कर सकते हैं, बाकी कोई भी फूड हो वो हम इसमें सर्व कर सकते हैं। साथ ही साथ इन सब में कुकिंग भी होती है, तो कुकिंग की वीडियो मैं अगली वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि कुकिंग में क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखने वाली होती हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि हम कांसे और ब्रास को पहचानेंगे कैसे। दो तीन तरीके होते हैं, ध्यान से सुनिएगा, ढंग से अच्छे से समझ में आ जाएगा। पहले इन सब चीज़ों को साइड में रख लेते हैं, फिर आपको पहले तो इसकी थाली के बारे में बता देते हैं। ये सारी चीज़ें हम साइड में रख लेते हैं, फिर बताते हैं आपको। ये हर तरीके के बर्तन साइड में रख लेंगे। अब हम बताते हैं इसमें से ये है ब्रास का और ये है आपके कांसे का, जिसको हम Bronze कहते हैं। अब इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो साउंड इफेक्ट का डिफरेंस होता है। अभी मैं आपको दिखाता हूं। अगर साउंड इफेक्ट की बात करते हैं तो देखिएगा, ये है Kansa. एक बार फिर से दिखाता हूं। आप ध्यान दे रहे होंगे कि इसमें आपको एक रिजोनेटिंग साउंड सी दिखेगी। रिजोनेटिंग साउंड का मतलब होता है गूंजती हुई आवाज। और यही हम अगर ब्रास की बात कर लेते हैं तो ब्रास में देखिएगा, देखिए बस, मतलब रिजोनेटिंग साउंड जो होती है दो चार सेकंड के बाद खत्म हो जाती है और इसमें रिजोनेटिंग साउंड काफी देर तक दिखेगी आपको। देखिए एक बार फिर से दिखाता हूं। तो एक ये पहचान होती है। साथ ही साथ अगर आप इसको हाथ में दोनों चीज़ों को लेते हैं तो दोनों में ये डिफरेंस हो जाता है कि हमेशा आपको जो Bronze होता है, जो Bronze होता है, Kansa होता है, वो आपको थोड़ा सा हैवी मिलेगा, साथ ही साथ एक ढले हुए मेटल की फीलिंग देगा। जो कास्ट मेटल होते हैं ना, थोड़े से कास्ट मेटल जैसे ही फीलिंग देगा, क्योंकि ये एरिया डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से थोड़ा सा हैवियर होता है और थोड़ा सा आपको क्रॉकरी वाली फीलिंग आएगी जब इसको आप हैंड में अपने उठा के देखते हैं। और अगर हम पीतल की, ब्रास की बात कर लेते हैं तो ये आपको शीट मेटल की तरह लगेगा, ये देखिए। और हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो Kansa होता है उसमें बहुत ज़्यादा आपको कारीगरी नहीं मिलेगी, ये बिल्कुल प्लेन होता है और कभी भी यहाँ से ये मोल्डेड नहीं होता। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ इस वीडियो में बता रहा हूँ, ये चीज़ यहाँ से आपको मोल्डेड फॉर्म में नहीं मिलेगी, ये हमेशा सीधी बाट का होता है और बिल्कुल क्लियर फिनिशिंग के साथ आता है। कभी कभी Kansa में पीछे की तरफ आपको ब्लैक कलर की फिनिश भी मिलेगी, तो वो भी ध्यान दीजिएगा। अगर हम बात कर लेते हैं ब्रास की, पीतल की, तो उसमें इस तरीके की आपको फिनिशिंग मिल सकती है, अलग-अलग तरीके की डिज़ाइंस मिल सकती है, मोल्डेड भी यहाँ से आपको राउंडेड कॉर्नर्स भी मिल जाएंगे। तो ब्रास को पहचानने का ये तरीका होता है। साथ ही साथ बात कर लेते हैं जैसे कि बाउल भी, आप ये देखिए कि बाउल में भी आपको डिफरेंस मिल जाएगा, जो Kansa होता है और जो ब्रास होता है। देखिए Bronze और ब्रास में ये डिफरेंस मिल जाता है कि ये जो Kansa वाला है ये एक तरीके से ढला हुआ मेटल टाइप का होता है और ये जो होता है ये एक तरीके से शीट टाइप का मेटल होता है और शीट भी मोटी पतली हो सकती है, तो उसमें भी आप वो ना करिए। क्योंकि आज मैं जो आपको ये चीज़ ये वाला दिखा रहा हूँ तो इसमें भी आपको ये देखिए ब्रास की अच्छी खासी शीट, हैवी शीट मिलती है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए कि इसको अच्छी जगह से अगर आप परचेस करेंगे तो आपके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा होंगे। साथ ही साथ एक आप अपनी लाइफ में एक नई चीज़ ऐड कर लेंगे, वो होगा हेल्दी कुकिंग। हेल्दी कुकिंग के साथ साथ हेल्दी सर्विंग और हेल्दी ईटिंग के साथ आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और आगे इससे भी बेहतरीन वीडियोस हम आपको देते रहेंगे। Thank you so much, keep supporting us.